Transport in Humans and Plants इसके हवाले से आज हमारी तिसरी वीडियो है आज की इस वीडियो में हम Heart यानी दिल जो के एक आरगन है और Transport सिस्टम में इसका बहुत अहम किरदार है इस हवाले से सीखने और समझने की कोशिश करेंगे Heart दिल The Heart दिल जो है The Heart दिल is a muscular एक उजलाती पंप पंप है यानी दे हर्ट इस ए मस्कुलर पंप दिल एक उजलाती पंप है यानी पंप करने वाला आरगन है विच पुशिज जो पुश करता है या दकेलता है बलड खून को एराउंड दी होल बाड़ी तमाम जिसम के इर्द गिर्द यानी तमाम जिसम में खून को पुश करता है यानी दिल एक ऐसा आरगन है जो के पंप करने वाला मस्कुलर आरगन कहलाता है और इसका काम ये है के तमाम बाड़ी में खून को पुश करता है ग्वाई कांट्रिक्शन एंड रिलिक्सेशन यानी सुकरने और पेलने के अमल के जरीए से इनके जो मसल्स होते है इनके जो मसल्स होते है इनके जरीए से and is और ये दिल जो है is के मानी है and और is ये दिल है of the size जिसामत में यनि इनका size है of a human एक इनसान का fist जो एका बंद मुटी होता है यनि इनसान का जो एक मुटी के बराबर इनका size होता है जिस तरह हम अपने हाथ को जब बंद कर देते हैं तो उनका जो size होता है इतना ही size हमारे दिल का भी होता है it is located ये वाके होता है यनि ये located होता है वाके होता है in the chest cavity सीने का जो खाना है यनि हमारे जो chest होते है हमारे सीने का जो खाना होता है किवीटी होता है वहाँ पे ये लोकेट यनि वहाँ पे ये वाके होता है Between the two lungs दो पेपड़ों के दर्मियान यनि हमारे बदन में दो पेपड़े है उन दो पेपड़ों के दर्मियान जो एक खाना होता है सीनी का वहाँ पे दिल वाके होता है The heart दिल जो है is है Protected by ribs इनकी हिफाज़त की जाती है Protected इनकी हिफाज़त की जाती है By the ribs पसलियों के जरीए से And covered और ये डामपा रहता है यनि इसकी उपर cover होता है या ये डामपा रहता है By a tough एक मुश्किल या एक ठफ डबल वाल्ड यनि दोरी वाल्ड डबल दोर्या वाल्ड दीवार मेंब्रेन वाल्ड मेंब्रेन यनि वो मेंब्रेन जो डबल वाल्ड पर मुश्किल होते है इसके जरीए से या इसके अंदर एक दिल डामपा रहता है खाल दी पिरी कार्डियम उनको हम पिरी कार्डियम बोलते है यनि जो डबल वाल्ड मेंब्रेन होते है उनको हम साइन्स की जुबान में पिरी कार्डियम बोलते है इन बिट्वीन दी वाल्स या इन देवारों के दर्मियान यह जो मेंब्रेन वाल होते हैं इनके दर्मियान आप दी मेंब्रेन्स इनके जो मेंब्रेन्स होते हैं इनके वाल्स देवारों के दर्मियान एक माया या एक फ्लूइड सा मौजूद होता है exam present मौजूद होता है which lubricates जो के lubricate कर देता है या चिकनाई देता है यानि इसको तेल जैसी मतलब जिस तरह किसी चीज़ को हम तेल देते हैं तो उसमें चिकना हट आ जाती है तो इसी तरह जो हमारा दिल होता है इसमें जो वाल लगे होते है जेयो डबल वार्ड मिंब्रेन होते हैं इनको हम पिरिकार्डियम बोलते हैं उनके दर्मियान एक फ्लूइड मौजूद होता है जिनका काम किया होता है वो lubricates कर देते हैं यानि चिकना हट देते हैं दि हार्ट हार्ट को कब देते हैं जब वो हट बीट यानि हमारा दिल जो दड़कन शुरू करता है तो दड़कन के दवरान चिकना हट जो देते हैं तो वो जो वाल्ड मिंब्रेन लगे होते हैं उनके दर्मियान एक फ्लूइड लगा होता है या मौजूद होता है उसी फ्लूइड से लुब्रेकेट्स पाइदा होती है और दिल को वो लुब्रेकेट्स मिल जाती है तब जब वो बीटिंग यानि जब वो दड़कन शुरू करता है दी हर्ट हमारा दिल कंजिस्ट आफ फोर चिमबर्स ये मुच्तमिल होता है चार खानों पर या चार चिमबर्स पर हमारा दिल चार चिमबर्स पर मुच्तमिल होता है तू एट्रिया दो को हम एट्रिया बोलते है यानि दो इसमें एट्रिया होते है सिंगुलर इसका किया है एट्रियम यानि दो एट्रिया होंगे and two ventricles और दो जो होते है इसमें ventricles होते है यानि दो atria और दो ventricles पर मुझतमिल होता है चार chambers इसमें होते है there is one atrium एक atrium होता है and one ventricles और एक ventricles होता है on the left side of the heart दिल के बाएं जानिब यानि एक atrium और एक ventricles left side of the heart दिल के बाएं जानिब होता है and one atrium and ventricles on the right side इसी तरह right side पे एक atrium और एक ventricles होता है atria यानि ये जो दो atrium होते है atria और smaller वो छोटे होते है atria और smaller छोटे होते है in size जिसामत में दिन दा विंट्रिकल्स विंट्रिकल्स है यानि ये जिसामत में विंट्रिकल्स से smaller होते है कम होते है atria और thin opens जो के open यानि कुल जाते है और जो उनसे तिक होता है मोटा होता है वाल्ड जो दिवारे होती है मोटी दिवारे जिनको हम विंट्रिकल्स बोलते है through opening guarded by the walls यानि एक जो सुराख के जरी से होता है जो के walls लगे होते है वहाँ पे ये कुल जाते है या उसमें open हो जाते है the right side of the heart जो दिल का right side होता है यानि दाया तरफ receive वो हासिल करता है de-oxygenated blood वो खून जो de-oxygenated होता है यानि de-oxygenated blood क्या होता है blood poor in oxygen वो खून जो के oxygen की मिकदार इसमें कम होती है यानि कम मिकदार में जो oxygen होती है या ना होने के बराबर होती है from different parts of the body जो मुखतलिफ parts of body जिसम के हिस्से होते है the left side of the heart जो बाया तरफ होता है दिल का receive वो हासिल करता है oxygenated blood यानि oxygenated blood हासिल करता है left side जो खून होता है यानि वो blood rich in oxygen जिसमें oxygen की मिकदार काफी ज्यादा होती है या वो oxygen से बरे होते है from the lungs वो paper से हासिल करते है and pumps it to the rest of the body और इसको बागी जिसम के तमाम हैं सो तक pump कर देता है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने हर्ट के हवाले से पढ़ा कि ये muscular आरगन है या muscular pump है और ये चार चिंबर्स पर मुझतमिल होता है और ये ribs के जरी से इनकी protection होती है और इनके दर्मियान एक fluid होता है pericardium जो होता है इसके जरी से इसकी हिफाज़त की जाती है या उसमें ये cover होता है या डामपा रहता है और जो heart beating होती उसके लिए lubrication का अमल कहा से आता है fluids तो ये pericardium जो होता है वहाँ पर ये लगा होता है और ये चार खाने और यहाँ पर हमने ये सीका के atria जो होता है ये smaller होता है दिंदी ventricles और ये भी सीका के जो दिल का दाया तरफ है तो दाया तरफ में de-oxygenated blood आता है और दिल का बाया तरफ जो होता है वो oxygenated blood receive करता है और ये भी हमने सीका के de-oxygenated blood जो होता है वो body से आता है दिल को और oxygenated blood जो होता है वो lung से आता है दिल को यानि पेपडों से दिल को आता है और यहां से तमाम जिसम को जाता है जो डी अक्सिजिनेटेड बलड होता है वो तमाम बदन से देल को आता है और यहां से यह पेपड़ों की तरफ जाता है और अक्सिजिनेटेड बलड जो होता है वो यह पेपड़ों से रिसीव कर देते है और डी अक्सिजिनेटेड बलड जोता ही ये तमाम बदन से उस रिसीव कर देते तो उमीद है आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी